Welcome everyone. आज हम कन्यादान कविता की वन लाइनर्स क्वेश्चंस कर रहे हैं। इसमें पहला प्रश्न है, कन्यादान कविता किसकी रचना है? तो इसका सही जवाब है ऋतुराज। दूसरा प्रश्न है, माँ बेटी को कौन सा पाठ पढ़ाना चाहती है? इसका उत्तर है जीवन के यथार्थ का। तीसरा प्रश्न है, एक माँ की अंतिम संपत्ति क्या होती है? संपत्ति यानी पूंजी, तो यहाँ पर पुत्री जो है उसकी अंतिम संपत्ति होती है। प्रश्न है, बेटी स्वभाव से कैसी थी? बेटी स्वभाव से भोली थी। प्रश्न है, वह किसकी ऊंच नीच को समझ नहीं पाती थी? दुनियादारी की ऊंच नीच को वह समझ नहीं पाती थी। प्रश्न है, भारतीय समाज में लड़की का दान से क्या तात्पर्य है? यहाँ पर उत्तर होगा लड़की का विवाह। प्रश्न है, पाठिका किसे कहा गया है? तो पाठिका यहाँ पर लड़की को कहा गया है। प्रश्न है, लड़की को क्या करना नहीं आता था? तो यहाँ पर लड़की को दुखों की भयानकता को समझना नहीं आता था। उसके बाद जो प्रश्न है वह है, जीवन के क्या प्रतीक हैं? तो आग और पानी, ये जीवन के प्रतीक हैं दोनों। उसके बाद प्रश्न है, वस्त्र और आभूषण नारी जीवन में क्या हैं? तो यहाँ पर वस्त्र और आभूषण जो है शाब्दिक भ्रम की तरह बंधन है, यानी केवल जंजीरों का काम करते हैं वस्त्र और आभूषण। अच्छे वस्त्र पहनने की लालसा जो है केवल बंधन का कार्य करती है, केवल शौक का कार्य यहाँ पर करती है। तो इसलिए कवि ने इसे क्या बोला है? शाब्दिक भ्रम बोलता है। लड़की की माँ लड़की से क्या उम्मीद रखती हैं? तो लड़की की माँ लड़की से क्या उम्मीद रखती हैं? पहला रखती हैं कि वह घर गृहस्थी के काम करेंगी, अपनी स्वतंत्रता को बनाए रखेंगी और शोषण का शिकार नहीं होगी। ये तीनों उम्मीद उससे रखती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कन्यादान कविता में कवि ने कथन को किस शब्द शक्ति के प्रयोग से गहनता, गंभीरता प्रदान की है? तो यहाँ पर उत्तर होगा लाक्षणिकता। नेक्स्ट प्रश्न है, कन्यादान कविता में कौन सा काव्य गुण विद्यमान है? तो इसका सही जवाब है प्रसाद गुण। उसके बाद प्रश्न, कन्यादान कविता में कौन सा काव्य रस प्रयोग किया गया है? तो शांत रस यहाँ पर प्रयोग किया गया है। कन्यादान कौन सी रचना है? तो कन्यादान कविता है।
उसके बाद प्रश्न आता है, कन्यादान कविता में शब्द भ्रमों की तरह स्त्री जीवन का बंधन किसे कहा गया है? वस्त्र और आभूषण को। प्रश्न है, जैसे वही उसकी अंतिम पूंजी हो, इस वाक्य में कौन सा अलंकार है? तो यहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार है। प्रश्न है, माँ पुत्री को किस तरह रहने को कहती है? तो वह कहती है सचेत और सजग रहने के लिए। फिर आता है प्रश्न, आग किसके लिए है? तो आग यहाँ पर रोटियाँ सेकने के लिए है। आग किसके लिए है? रोटियाँ सेकने के लिए है। ये है। आग किसके लिए है? रोटियाँ सेकने के लिए है। फिर प्रश्न आ जाता है, धुंधले प्रकाश की पाठिका कौन है? तो यहाँ पर पुत्री को धुंधले प्रकाश की पाठिका कहा है। माँ ने किसे देखकर ना देखने के लिए, ना रीझने के लिए कहा? यहाँ पर रीझना आएगा तो चेहरा देख करके जो है माँ ने कहा कि चेहरा देखकर मत रीझना। उसके बाद प्रश्न आता है, माँ को अपनी बेटी कैसी पूंजी लगती है? अंतिम, यानी उसके सिवा उसका दुनिया में कुछ है ही नहीं। फिर प्रश्न आता है, कन्यादान कविता में छंद है, कौन सा छंद है? अतुकांत यहाँ पर छंद है, अतुकांत छंद है यहाँ। उसके बाद प्रश्न आ जाता है, कन्यादान कविता में लड़की को किसकी पाठिका कहा गया है? यहाँ पर पाठिका आएगा, ये मिस्टेक है, तो यहाँ पर धुंधले प्रकाश की पाठिका उसे कहा गया है। फिर प्रश्न आता है कि बंधन कौन से हैं? तो यहाँ पर बंधन जो हैं वो हैं वस्त्र और आभूषण। इस तरह से ये सारे मैंने आपको इस पाठ के वन लाइनर्स समझाए हैं। इसी तरह के आपको किसी और चैप्टर के वन लाइनर्स पढ़ने हैं तो कमेंट सेक्शन में मुझे बता दीजिएगा, तो मैं कोशिश करूँगी कि एज सुन एज पॉसिबल बना करके अपलोड करने की। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्रिप्शन फ्री होता है, फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। साथ ही बेल बटन को भी प्रेस कीजिए और शेयर भी कीजिए ताकि और बच्चों को भी इसका फ़ायदा मिल सके इस जानकारी का। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक भी करना। Thank you.